नहीं नहीं वो डॉक्टर अनू बाबु जी कोई है पहले उन्होंने फोन किया था बताया कि मेरे क्लिनिक में काये हैं आदमी उनको मलेरिया वगरे के इलाज चल रहा था उन्होंने का कि डेड ही आएं तो डेड के जाज की विवस्ता अभी हमारे हां ना उन्होंने कोई लक् होंगे उनको थोड़ा भी शक होने पर एक डॉक्टर है तो आज के जमाने में आज के माहौल में शक करना था तो उसका जाच उनको पूर्म में करवाना चाहिए था हमारे हाँ चौविस गंटा फुलू कॉर्णर खुला हुआ है आए होते तो निश्चित जाच होता उनका वो मृत शरीर के बारे में कह रहे है उनका जाच तो जैसे ही उन लोगों को घर जाके रात में मेडिकल की टीम देखी है और तिर आज भी जाएगी एक दिन और फोन से पूछा जा रहा है इसलिए उनमें किनी में कोई भी संका होगा सबों का जाच होगा हम तो रैंडमली अ पोस्ट मार्टम कोई और नेचुरल और डेथ में होता है ना कोरोना मात्र की शंका पर पोस्ट मार्टम नहीं होगा भाई को परसों एटीम रिफिल करने जाए था पाने महिंग गया उसका फीवर था फीवर में कल फीवर ठीक हो गया आज दिन बर में कुछ नहीं था हम आपके इनके रवाईया से संटुस्त है बिल्कुल नहीं अगर इनके चलते हमारे मुहले में या हमारे घर में किसी हो कुछ होता है तो जवाब देही और परसाचन की होगी और सदर अस्पताल को यह जो डेटकी है यह आपके कौन है इनका क्या नाम है मेरा छोटा भाई है अभी एटियम इनचार्जी के वही था आपका शुब नाम अभिनाश कुमार सिंग्ट के मार्किट में धूम मचाने के लिए आपके शहर सिवान में आ गया है दास एलेक्ट्रोनिक्स जहां पर आपको मिलेगी हर प्रकार की नंबर बन ब्रांड़ बस्तुएं जिसमें अदेवाद नियर्शिव मंदिर सिवान